लोग पूछते हैं क्यामत कब आईगी? जब आखें चुन्धिया जाएंगी, जब चांद सिया हो जाएगा और जब सूरज और चांद को लिपेड दिया जाएगा उस दिन लोग कहेंगे क्या कोई फरार का रास्ता है? नहीं! कोई फरार का रास्ता नहीं, कोई पना की जगा नहीं उस दिन वाहिर ठिकाना अपने रब के सामने पेश होना होगा क्यामत का दिन वो दिन जिसका इंतिजार हर शक्स खौफ और तजस्स से कर रहा है हम ये तो नहीं जानते कि क्यामत कब आईगी मगर इतना मालूम है कि ये करीब आ चुकी है कैसे? क्योंकि इस हवाले से बहुत सी आहादीसे शरीफा है हमारे नवी सलिल्लाहु आईवा सल्म ने बयान किया है कि क्यामत का दिन शुरू होने से पहले कुछ खास वाकियात होंगे वो खास वाकियात क्या है? आप उन्हें जान कर बहुत एहरान होंगे आईए उन निशानियों पर बात करते हैं जो बताती हैं कि दुनिया का खात्मा करीब है जब आस्मान चेर जाएगा और जब सितारे जहर पड़ेंगे और जब समंदरों को उबाल दिया जाएगा और जब कबरे उखार दी जाएगी उस वक्त हर शख्स को पता चल जाएगा कि उसने क्या आगे भेजा और क्या पीछे छोड़ा क्या खौफ जदा है कि क्यामत का दिन करीब है वो दिन कब आएगा हमारी बताए जाने वाली हर निशानी पर गौर करे उन से पता चलता है कि हम क्यामत से कितने करीब है कुछ निशानिया या इशारे क्यामत की दिन से पहले जाहर होना शुरू होंगे ये निशानिया लोगों का दीनी एहकाम की जान बूच कर खिलाफ वर्जिया करना या इखलाकियात का जवाल है जैसे जैसे कियامत करीब आएगी तो ये निशानने जाहिर होगी और ऐसा जरूर होगा चाहे लोग उसे पसंद करे या नहीं उन्हें बड़ी निशानने या अजीम इशारे कहते हैं पहले हम कुछ छूटी निशानियों पर बात करेंगे और फिर बड़ी निशानियों पर पहली निशानी दरहकीकत पेगंबर मुहम्मद अल्ही वसल्म की पैदाइश है हमारे नबी अल्ही वसल्म को दुनिया में आखरी नबी बना कर भीजा इया ताके आप लोगों को खबरदार करें और उन्हें जन्नत की खुशखबरी सुनाएं आखरी नबी की पैदाइश को छोटी निशानियों में से सबसे अहम निशानी समझा गया था अगली निशानी ये है कि लोग कुरान मजीद की एहमियत को भूल जाएंगे आप का क्या ख्याल है? क्या इस वरबात करने की जरूरत है कि ऐसा हो रहा है या नहीं हम उसे ज्यादा तर लोग अपनी जिदाग्यों की एहमतरीं चीज़ कुरान को जिदागी के दوسरे कामों से पिछे रखते है क्या ऐसा नहीं है अगर हम खुद से पूछें कि हमने आखरी मरतबा कुरान की तिलावत कब की थी तो एहसास हो जाएगा कि हम उसकी एहमियत को भूल चुके हैं या नहीं कोई नमाज नहीं पढ़ेगा कितने फीसाद लोग नमाज पढ़ते हैं ये समझने के लिए स्कूल या आफिस में अपने इर्द गिर्द नजर डाले जब क्यामत करीब होगी तो नमास पढ़ने वाले लोगों की तादात कम हो जाएगी ये भी एक नुमाया निशानी है कि क्यामत करीब है मस्जिदों को सजाया जाएगा लेकिन अबादत को इतना अहम नहीं समझा जाएगा अगर आप गोर करें तो आज कोई अपने करीब तरी दूसरों पर भी एतमाद नहीं खड़ता तिजारत में इमानदारी खत्म हो जाएगी शराब नोशी जैसे बड़े गुना आम हो जाएंगे मुक्तलिफ नामों से शराब मिलेगी जिन में से कुछ को हलाल जाइस समझा जाएगा फहाशी और उर्यानी आम हो जाएगी बुरी शहरत में इसाफ़ा होगा मर्दों के लिए मर्द और औरतों के लिए औरतें काफी होंगी कंजूसी और लालच में इजाफ़ा होगा रिश्टेदारों की रिश्टेदारिया तूट जाएंगी हम इस निशानी का बोज ईद के दिनों में सबसे ज्यादा महसूस करते है क्या ऐसा नहीं है आपका क्या ख्याल है बड़े अपने छोटों पर रहम नहीं करेंगे और छोटे अपने बड़ों की जद नहीं करेंगे तलाक की शरा और नाजाइस बच्चों की तादाद बे तहाशा होगी जिहाद और तबलीग की सरगर्मिया छोड़ दी जाएंगी सिर्फ गेर मजभी साइंसी उलूम सीखे जाएंगे इस पर गोर करें अपने बच्चपन से लेकर अब तक हमने दीनी अजबाक में चन्द तसवरात ही पड़े है हम गर्मियों की छुट्टियों में कुरान की तलावत सीखने के लिए मस्जिद गए थे बस हमारे पास इतना ही दीनी इल्म है पुद्रती निजाम में खलल आ जाएगा सेलाब जलजले आफ़ते जैसे के आतिजदगिया पूरी दुनिया में बढ़ जाएंगी मादनी काने तबा हो जाएंगी गतलो गारत गिरी बढ़ जाएंगी उची उची इमारतें तामीर की जाएंगी गदर तकदीर और बहुत के बाद जिन्दगी से इंकार किया जाएगा क्या आपने मुशाइदा किया है क्यामत के दिन की तकरीबन सारी निशानिया जाहर हो चुकी है अगर ये निशानिया वाके हो चुकी है तो इसका मतलब है कि क्यामत करीब है इनसानियत अपने आखरी मरहले में जी रही है अब क्यामत की बड़ी निशानियों पर बात कर लेते है दाबत अर्ज, जमीन का जानमर और जब हमारी बात पूरी होने का वब्द उन लोगों पर आ पहुंचेगा तो हम उनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बात करेगा कि लोग यानि काफिर हमारी आयतों पर यकीन नहीं रखते थे सूरत अनमल आयत नमर 85 दाबत अलर्ज के बारे में ज्यादा तफसिलात नहीं है लेकिन कुरान पाक में ये कहा गया है कि ये जमीन से निकलेगा और एमान वालों को काफिरों से अलग कर देगा दाबत अलर्ज एक जानवर है जो कियामत से कुछ ही पहले जाहिर होगा और उसे कियामत के दिन की बड़ी निशानियों में से एक समझा जाता है उसकी मुक्तलिफ वजाहते हैं कि ये वाकिया कैसे होगा आहम बात ये है कि ये बड़ी निशानियों में से एक है और अच्छी खबर ये है कि अल्ला के हुक्म से इमान वाले इस ख़त्रे से महफूज रहेंगे याजूज और माजूज याजूज और माजूज के कबीले इनसानियत को बेपना नुकसान पहुचाएंगे और उनका शर्भी कियामत की बड़ी निशानियों में से एक है उन्होंने कहा ऐ जुनकरनैन याजूज और माजूज इस जमीन में फसाद पहलाने वाले लोग है तो क्या हम आपको कुछ माल की पेशकर्श कर सकते है जिसके बदले आप हमारे और उनके दर्मियान कोई दिवार बना दे सुरतुल कहफ आयत 94 किताब मुकदस कुरान पाक में ये बयान किया गया है कि जुनकरनैन की बनाई गई दिवार के जरिए याजूज माजूज के फसादी कबीले दूसरे लोगों पर हमला करने में नाकाम हो गए थे और वो क्यामत की करीब बाहर आ जाएंगे और इनसानियत पर हमला करेंगे यहां तक कि जब याजूज और माजूज को खोल दिया जाएगा और वो हर बुलंदी से फिसलते नजर आएंगे और सचा वादा पूरा होने का वक्त करीब आ जाएगा तो अचानक यहालत होगी कि जिन लोगों ने कुफर अपना लिया था उनकी आँखे फटी की फटी रह जाएंगी और वो कहेंगे कि हाए हमारी कमबक्ती हम इस चीज से बिलकुल ही गफलत में थे बलके हमने पड़े सितम ठाए थे सुरत अलबिया आयच 96 और 97 कुछ उल्मा की राय है कि ये कबीले वही थे जिन्होंने मुसल्मान मुलकों पर हमला किया सारी लाइबरेडिया चला डाली मुसल्मानों के सुनहरे दौर का खात्मा किया उन्हें दुबारा अंधेरे में धखेल दिया जो के मंचूरियन और मंगोल थे क्यामत करीब आते आते लोगों के ऐसे कबीले भी आएंगे जो फसादी होंगे और याजूज माजूज की हैसियत से जमीन पर खूब दहशत पहलाएंगे बेशक अल्ला ही सबसे बहतर जानता है दज्जाल रिवायात में दज्जाल के जहूर को दुनिया के खौफनाक तरीन वाकियात में से एक तसलीम किया जाता है अहादीस में दज्जाल को एक जूटा मकार और बदी और अच्छाई सही और गलत को खलत मलत करने वाला बयान किया गया है ऐसा शख्स जो किसी चीज़ की असलिये चुपाने के लिए उसे उपर से सजाता है दज्जाल बहुत से है हर सदी में एक दज्जाल पैदा होता है एक हदिश शरीफ से हमें मालूम होता है कि ये तादात तीस होगी कुर्बे कियामत के दज्जालों की सबसे खास हैसियत है उन में से एक बड़ा दज्जाल है जबकि दूसरा इसलाम का दज्जाल सुफियान है रिवायात के मताबक सुफियान मसल्मानों में से ही निकलेगा लोगों की आखरत की जिन्दगी तबाह करने के लिए फाहाशी और हराम पहलाने की मुनाफिकाना कोशिश करेगा खुद को मसल्मानों का खैर ख़ाहर करने के लिए वो कुछ दीनी आदमियों को धोका देगा और उन्हें अपना हमायती बना लेगा वो लोगों को धोका दे कर अपने कुफर बेहयाई, फुजूलियाद और जूट को काईम रखेगा बहराल हर कोई दज्जाल और सुफियान को नहीं पहचान सकता ना ही हर एक को मालूम है कि ये दज्जाल है उसे इमान वाले जहन और उस जहन से पैदा होने वाली मस्तक्बिल बीनी से ही जाना जा सकता है महदी एहल बैत की उलात में से महदी जाहिर होंगे और इसलामी दुनिया को मतहित करके उस जमीन पर अदल का निजाम राइच करेंगे सारी बुराईया खत्म हो जाएंगी और इनसाफ काइम होगा महदी को एक अजीम शक्सियत के तोर पर बियान किया गया है जो कुर्ब कियामत में आएंगे वो अल्लह की तरफ से सच्चे रास्टे पर होंगे वो लोगों खुसूसां मुसल्मानों को सच्चे रास्टे पर चलाएंगे वो जल्म और नाइनसाफी से भर जाने वाली दुनिया में इनसाफ काइम करेंगे वो काफिरों और शक्की और कच्चे पकी इमान वालों को अंधेरों से निकालेंगे उनका आना क्यामत के दिन की एक निशानी है वो मुसल्मानों के इमान को मजबूत करेंगे और कुफर की अलामत यानि दज्जालियत को खत्म करेंगे वो एक अजीम शक्सियत होंगे आस्मान से हजरत ईसा अलिह सलाम का नासिल होना क्यामत की एक और बड़ी निशानी हजरत ईसा आलिह सलाम का जबना उतरना है और यकीन रखो के वो यानी ह lijनी हजरत ईसा आलिह थ판ा की एक निशानी है सुरत औ-जखरफ आयत नमeर 61 तक्रीबर हम सभी लोग हजरत ईसा अलिह सलाम का किस्सा जानते है वो सबसे आला चार पेगंबरों में से एक है वो अल्ला की कुद्रत से वालिद के बगैर मरियम अलिह सलाम की कोग से पैदा हुए थे जब वो तीस साल के हुए तो उन्हें नबूवत की जिम्मेदारी दी गई तीन साल बाद उन्हें अल्ला ने आस्मान पर उठा लिया था जिसे यहूदियों ने सलीब पर चड़ाया था वो उनका अपना आदमी था जो ईससाल की तरहा लगता था वो सलीब तोड़ देंगे, सुरों को मार देंगे, टैक्सिस खत्म करेंगे और दौलत तक्सीम करेंगे वो महदी की इमामत में नमास पढ़ेंगे और उन्हें उनके मकसद में मदद देंगे एक रिवायत के मताबिक इसाय अलही सलाम की दूआ कुबूल करते हुए अल्ला जमीन पर फसाद मचाने वाले याजूज और माजूज ये कबीलों को तबाह कर देगा एक और रिवायत के मताबिक, वो महदी के साथ मिलकर दज्जाल को हलाक करेंगे दुखान, क्यामत के दिन की बड़ी निशानियों से एक दुखान का मतलब है धुआ कुरान पाक में इस नाम से एक सूरत भी है जब क्यामत का वक करीब आएगा तो आसमान से धुए का एक बादल उतरेगा वो पूरी जमीन को घेर लेगा और चालीस दिन तक उसी तरह रहेगा वो इंतहाई गरम होगा इमान वाले उस दुए से जरा से मतासिर होंगे जैसे के वो मामूली गरम हो और काफिर और मुनाफिकीन ऐसे हिला डाले जाएंगे जैसे के नशे में हो सूरज का मगर्ब से तलू होना ये क्यामत के दिन की सबसे बड़ी निशानियों में से एक है अगर आप इस बारे में सोचें तो काइनाती अजसाम अपने अपने मदारों में मुसलसल बिलकुल ठीक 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 रास्तों पर चल रहे है उसी हकीकत को अल्ना सुबारहु अताला ने सूरत अर्रह्मान की पांचवी आयत में यू बियान किया है सूरज और चांद एक हिसाब में जक्ड़े हुए है इस तर्तीब का दरहम बरहम होना बड़ी खौफनाक बात है है ना जब तमाम इनसानों के लिए दुनिया की जिन्दगी खत्म होने का वक्त आएगा तो काइनात का खालिक और मालिक अल्ला सुबाना हुआ ताला अपनी मर्जी से अपनी बनाई और काइम करदा ये दुरुस्त तर्तीब तबाह कर देगा तब सूरच मगरिब से तुनू होगा ये मनज़र देखने वालों को यकीन हो जाएगा कि दुनिया खत्म होने का वक्त आ चुका है क्योंकि इसके बाद तौबा और इम्तिहान का दर्वाजा बंद हो जाएगा उस वक्त का समझना उन्हें कोई फाइदा नहीं देगा उस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी पच्चताने का कोई फाइदा नहीं होगा नहीं ही भूनना चाहिए कि हमारा रभ ररहीमिन है अल्ला दुमा म में रह्म किरने वया है वो अपनी जानी पंप्लटने के लिए हमारा इंतिजार कर रहा है अगर अभी तक आपको मौत नहीं आई अभी तक आपने सूरज को मघरिब से निकलते नहीं देखा तो तौबा का दरोजा अभी भी खुला है क्या ये वो वक्त नहीं कि हम तौबा करके अल्लह की तरफ पलट जाए कभी कभी आपको अपने फाइदे के कामू में जल्दी दिखानी होती है मौत और क्यामत का दिन हमारे लिए लाजमन सलामती और एक्मिनान वाला होना चाहिए